केसी एन में आपका स्वागत है मैं किंग हमीद यावुदे करणक्कु मतदान दिन्द वंचित नाग भार देंबावु देश दिन्ड प्रती भूत मटदलु प्रती ग्रामा नगरगलली स्वयम प्रेदित रागी मतदान वन्न्नु माडलु कार्यन निडिदरु नम्मा प्रतिनिद्यू एहिंदे इल्लद इकलगली इग्याके इन्दु प्रेष्णिसी दाग, मोलान अलहाजुस्मान शरीफ साब्रवरु माधनाडी, कलदा हत्त्तु वर्षगलिंद देशदली आगूतिर्व अनाहुत्त गलन्नु गमनिसी दाग, देशदा प्रगती समगरत गागी, जाती बेद विलादे अब प्रामानी का मत्व निस्टा मन्ता मत्व सर्वा धर्मा नायका ननु आरे सलू नाव गड़ू पणा तोड़वे केंदू करें नीडिदरू, सुद्धी गोस्ट्येली धार में कमू कंडरू, हाज रिदरू, प्रमा, आवरा, बा जुमा परलीमानी इंतखाबात, शेहर मैसूर और कोड़ग के लाके के लिए इलान किया गया है, लहाज़ वोड़ की एहमियत के तालुख से आप लोग बार बार आपको बताया जा रहा है, उलमाए किराम फर्माते हैं, वोड़ जो है, वो शहादत को कहा जाता है, कुरान पाक में अल्ला तबार को ताला ने फर्माया, वला तक तुम उख शहादा, के शहादत देने से ना रुको, ना पीछे हटो, वोड़ हमारे लिए शहादत का जो काम करता है, हम जो शहादत देते हैं, एक अच्छे नुमाइंदे के लिए हम ये शहादत दे रहे हैं, खुलमाया ले सुन्नत ने फर्माया, वोड़ जो है, ये सिफारिश का भी काम करता है, तो हम सिफारिश उस आदमी की करें, जो मुलक के लिए बहतर हो, जो मुलक की सेक्यूलिरिजम और मुलक के आईन की हिफादत करे, और ये जो एम पी एलेक्शन है, इसमें हमारा नुमा और कोड़ों में, लयाजा मैं गुजारिश करता हूं कि अबणी वोड बी जाया ना करें, अगर हमारा एक वोड भी जाया हो गया, तो ये समझेए कि हमने गफलत में वक्त गुजार दिया हमने हिंदुस्तान के साथ वफादारी नहीं किया मैं गुजारिश करता हूँ कि तमाम घर के एहबाब जितने भी नौजवान हैं घर की मस्तुरात हैं जर्वालों की जिम्मेदारी है कि अपने मस्तुरात को भी ले जाकर के आप वोट जरूर भी जरूर डालें और एक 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 एहम गुजारिश ये भी है कि चुझे जुमा का मुक्दस दिन आ रहा है हम अपील करते हैं कि मसाजिद में खुतबात को बिल्कुल मुक्तसर करके जल से जल जुमा की नमाज और खुतबा नमाज पढ़ा कर लोगों को फारिख कर दें ताके वो जो बच्चा हुआ वग्त है उसमें जल से जल पहुँचकर वोट जो है डालें वोटर लिस्ट में अपना नाम आप लोग अभी से जो है निकाल के तैयार कर लें अपना आधार काड ले जाकर के अपना वोटर लिस्ट आप निकालें और हम एक और गुजारिश आखिर में एक बात ये भी कहता हूं कि 26 तारीख से पहले जो एहबाब यहाँ वाँ घुमने फिरने जा रहे हैं उनसे भी हमारी गुजारिश है कि आप अपने इस सफर को मलतवी करें और 26 तारीख को वोट डालने के बाद आप जहां जाना चाहते हैं जाएं मगर वोट एक हमारी अहम जिम्मेदारी है यह हमारा आईनी हक है लियाजा इसको आप जो है जाया ना करें वोट इस्तमाल करें व कार्परेशन इलेक्शन हो हमेशा यह जो तंजीमे हैं और उल्मा किरام की कमेटियां longevity हैं जुड़के ही अमदोलीलह अपना अपना पैगाम हर वक्त पहुचा रहे हैं पुह पहुचाते हैं हम फिर अवाम से यह अपिल करते हैं कि वो चाहे अब पार्लीमानी इलेक्षन है हो या ML election हो या corporation election हो आप अपना वोट इस्तमाल करें वोट डालें अच्छे नमाइन दोए कुछ चुने जो कौम और मिल्लत की खिद्मत कर सके السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ आज शेहर मैसूर के ओलमा अहल सुन्दत मुक्तदर ओलमा और दिगर अमाईदीन शेहर मैसूर अखटा हो कर के आज हमारा जमा होने का मकसद ये है कि 26 तारीक बरोज जमा हंदुस्तान की आईन के हिफाजत के लिए हंदुस्तान के तहफ़स के लिए हंदुस्तान की जो हम और आप महबद करते हैं इस महबद का तकाज़ा इस महबद का एक दावा ये भी है कि हम अपना हक जो ओट की शेकल में हम ओट डालते हैं यह हमारा हक है 26 तारीख बरोज जुमा जो एलक्शन मैसूर कोड़ो गोईरा का इलाका है यहां की जो तारीख मकरर की गई है वो 26 तारीख जुमा का दिन है अपने अवाम को चाहे वो हिंदू हो, मुसल्मान हो, सिक्खो, इसाई हो चाहे किसी भी मज़भ से तालुक रखता हो हिंदुस्तानी होने के नाते उसका हक बनता है कि वो अपना ओट डाले और ओट यह हमारा हक है अगर हमने वोट को इस्तेमाल ना किया तो हमने गोया हिंदूस्तान के वफादारी में हमने अपने आपको पीछे कर लिया इसलिए वोट हमारा हक है हमारा यहां पर जमा होने का मकसद सिर्फ यह है कि हम इस मरतबा जो एलक्षन का मामला है यह हमारे मुलक की हिफादत का मामला है हमारे मुलक के आईन को बचाने का मामला है इसलिए हम सब से उमीद करते हैं कि सब अपना अपना ओट डालेंगे और हिंदुस्तान की हिफादत के लिए हिंदुस्तानी होने का जो हम सुबूत पेश करते हैं वफादारी का हम जो दावा करते हैं उसमें हम मुकमल तरीके से अपने हक को अदा करके हिंदुस्तान से महबबत का हम दावा पेश करें और खुद अपना वोट नहीं, जो भी 18 साल की अमर के हैं, उनका वोट बनता है, वो जाएं, आप खुछ जाएं अपने घरवालों को, अपने बच्चें को, जो 18 साल की अमर के हो चुके हैं, उनको ले जाकर के अपना वोट डालवाएं, अपने घरों के अलावा, अपने महले में अपने पडोस में अपने गाओं में जहां तक आपके पहुंचे इस काम को हद दर्जे तक कोशिश करें ताकि हर एक का ओट जाए और हर एक का ओट डाल करके जो है अपना वक्त को जाया के बगए अवलीन वक्त में पहुंच करके अपना हक जो ओट है उसको डाल दें ताक कि हमारा उट जाया होने ना पाए अगर हमारा उट जाया हो गया तो जिसका नतीज़ा यह होता है कि जिसको हम चुनने के लिए तैयार है यह allen जिसको हमने अपना जो नुमाइंदा चुनकर के आँसे भेज रहे हैं अगर वो हमारे यहां तर गोट लेगर के जीत करके जाएगा तो वो हमारे लिए अपने मुलक के लिए काम करेगा और उसको चुनने का मतलब यही होता है कि हमने उसके हुआ ही दिये कि यह हमारा सही नमा spider है इसलिए मेरी गुजारिश है कि नमाइंदा भी ऐसा चुने जिसके अंदर से कुली रिजम हो जिसके अंदर हर मज़भ से महबत करने वाला हो हर एक हिंदुस्तानी से मिलने वाला हो महबत करने वाला हो आपस में भाईचारगी का दद रखने वाला हो ऐसे नमाइंदे को चुने और उसको जीता करके हमारे मुल्क की हिफाज़त के लिए अपना आप जो हक है उट का डाल करके अपने नमाइंदे को आगे बढ़ाएं ताकि हमारा मुल्क महफूज हो सके मैं उमीद करता हूँ कि जो हज़रात ओट देने के काबिल है वो अब वाल इन मुल्क में जाकर के अपना ओट एदा करें ताकि हमारा ओट जाया होने ना पाए उट हकीकत में बहुत सारे लोगों को ओट की एहमियत का पता नहीं कियों समझते हैं कि हम डाले ओट या ना डाले ओट उससे क्या फरक पड़ता है मैंने अभी आपको बताया कि ओट ये हमारा हक है और जो आदम ये सोचे कि हम ओट ना डाले या डाले उससे क्या होता है तो उसको हकीकत में अपने हक का पता ही नहीं जिसके बुनियाद पर मामला ये होता है कि वो अपने हख को खो देता है फिर बाद में पस्तावा करता है काश में ओट डाला होता है काश में एलेक्शन में गया होता है अपना हख अदा कर दिया होता है तब उसको एसास होता है इसलिए कहा जाता है कि यह अ양ओ अक है ओट को जाया ना करें ओट बड़ा कीमती होता है एक एक ओट से जो है हम अपने नमाइनल को जीता सकते हैं एक एक ओट से हमारे सामने मिसाले मुजुद हैं एक एक ओट की बन्याद पर कितनों की कुर्सियां गिर गई कितनी की कुर्सियां खड़ी हो गई एक ओट की बन्याद पर हमने अपना ओट जाया ना करें समझे ओट की हकीकत को दूसरे मामलात में हम हर मामले का अपना हक लेने के लिए तयार होती जहां ओट के बाता है कियों गजाता है कि करने ना करने से क्या हुआ था यह हमारी गफलत मैं नवजबानों से हूँ, बुज़र्गों से हूँ, मेरी मा और बहनों से हूँ हर मलक के हिंदूस्टानी से मैं यही कहुंगा कि ये हमारा हाख है वोट को जाया ना करें अपने वोट को दे कर के जो है हिंदुस्तान की हिवाज़त के लिए आप भी हिस्सेदार बनें मैं सेर मैसूर के सर खाली साहब, अलिजनाब, पयाद अमज़ नाचिस मैभी मौज़दी आप लोगों के सामने एक अपील की जा रही है, जो के ऐलेक्षण के बारे में है, हम लोग समझत हैं के कारपेशन के ऐलेक्षण में हमारा खास नमाइदा अमारे निजनाब नज़दी ख्राइस वाला को वोट दे कर महां पर हुजुम रहता है कि मेले के लेखन में हमारे नुमाइन्दा मेसव वाला ही होता है हमारा हाट- USDA उसको भी हमें ऑट डाल ने का सित जद्ध करते हैं लेकिन आइक्चिली जो लोकसभा का इलक्षन है उसमें परसंट एर चालीस से चालीस हुआ पर्शंट होता है इसलिए क्यों डूप्र जो भी हमारे मामिला थे उसको ह्ल करनी क्या वो मामिला junta है इसलिए हमें काहिली बरता है करते हैं चालिस पो पांच परसेंट पचास परसेंट साट परसेंट ज्याद होता है मैं तमाम नौजवानां से बुज़गाने दिन से मेरी माँ भेहनों से अपील करता हूं कि जो हंडेट परसेंट ने तो 90 परसेंट भी ओट की एवरेज लान कर ओट जलाएं ताकि ओट की जो परसेंटेज वो जयाद होएं क्योंकि ओट की परसेंटेर में हमारे में पहुत काहली है मिसल्मानों में खासतार क्या ए70 का एक्च्छन और क्या जृष्षाह को लाता की कून जाता की ऐसा बोलके समझझा में एमपी का ओलेशन जो हैब्भ को एकता होकर ओट के हमें समझ कर ओट के परसेंद बढ़ाना जोरूरी है इस बार तमाम महर्मानी फर्मा कर पहली फुरसत में साथ बज़ें से वोटिंग भूट खुल जाएंगे नमास पढ़ें फजर की नमास पढ़ें जिकर करके धुआ करके निकलें निकल के ओड दालें ओट दालने से आपके दुआ में किसकी दुआ में क्या आसर है अला बितले जानता है एक अच्छे नमाएं जो को आप लोग सुनकर लाएं ताकि हमारे हिंदुस्तान मजबूत हो हमारे हिंदुस्तान में आने वाले हर परिशाने हैं से अल्हाँ अफ़ादित फर्माएं और ये मामिले के लिए खास लोग से तमाम हज़राँ जद्व्यवद्द करें ये कीड समझे है एक इसा निकलकर खाना पीने कि तेसा मनाता है एशा है समझ कर ये इस समझ कर जाकर वोड़ ढले तो आगी ना वाज़ीश होगी क्योंकि एक कीड का माहौल है ये वोड़ ढलना य तो से राजी नहीं होता, सही गवाई जाना आप जाकर वोट दालें तो आएन नावाजी शोगी, अपने काड़ा अपने खरों से निकाल ले जिए, अपने कार्पेटर के हाँ जो एरे के कार्पेटर है उनके पास लीस्ट है, लीस्ट जाकर वोट ऐडी कार्ट लेकर जमार र काया यह नहीं है तो शालेंज वोट करिए, उसमें भी वोट लिया जाएगा, लेकिन वोट दालना कंपलसरी है, मैं और एक बार रिक्वेश्ट करता हूं, तमाम वोट करें, तमाम हिंदो, मुस्लिम्सी, कि इसाहिए, तमाम भी वोट करें, तो हिंदो वाजिश होगी, अस जो छबीस तारिफ को बरोज जुमा जो इलेक्शन होने वाला है, यह पारलिमानी इलेक्शन है, यह पारलिमानी इलेक्शन जो है, यह हमारे हिंदोस्तान का बड़ा इलेक्शन है, जिससे पारलिमेंट के मिम्बरान चुने जाते ही, लहाज़ा और हमारे आइन वो दस्तू का हख देता है हमें कि हमें इस वक अपना गोट इस्तेमाल करें यानि अपने राए को इस्तेमाल करके मुंतखिब अपने मुंतखिब नुमाइंदे को पार्लिमेट को भेजें इसलिए ये इन्तेखाबात के लिए वोट देना दस्तूरी हमारा हख है आईनी हख है और मुल्की और मिली ये फरीजा है लहाजा इससे गफलत ना बरतें किसी तरह भी अपने वोट को जाय होने ना दें अपना वोट जरूर इस्तमाल करें और अपने घरबालों को जरूर वोट दालने की हिदायत दें और अपने अहले पडोस दीगर नौजवाना चाहे मर्द हो या औरत हो जो वोट देने के लायक हैं उन्हें वोट देने की हिदायत दे कर उन्हें वोट देने पर उनको रवाना करें और अपना हख ये जरूर इस्तेमाल करें क्योंके इस से जो है हमारी जमुहरियत को ताकत मिलेगी अमारे मुलक को सालिमियत मिलेगी और हमारा मुलक जो है इन मुंतखि नुमाइदों के जरीए तरफी पर तरफी हासिल करेगा और मजबूत होगा और हर हिंदुस्तानी ये इस वोट का हखदार है, इस वोट को जरूर इस्तेमाल करें। हम सब को दिन्या की बेच्ची जिन्देगी अता फर्मा, और आखिरत की बेच्ची जिन्देगी अता फर्मा, हर तरह के आजाबों से, फितनों से, वबाओं से, बलाओं से, परेशानियों से हम सब की हिफादत अता फर्मा, या इलहालामीन इस इन्तेखाबात में, या इलहाल और मुल्की ताखत को मस्ताहकम बना या इलहालालमीन हर हिंदुस्तानी की हिफादत अता फर्मा मुल्की हिफादत अता फर्मा इस इन्तिखाबात के नतीजे हम सब के लिए बहतर से बहतर साबित हो या इलहालालमीन हमारे इस कोशिशों को खुबूल फर्मा कर हमें इस एलक्शन का अच्छे से अच्छे नतीजे से हमें खुशखबरी अता फर्मा Allahumma Rabbana तखबल मिना इनका अंता समी अलीमत वा अलीना इनका अंता तवाब रहीम इलाही भी हुर्मती सेदिल मुरसलीन सुभान रब्बिक रब्बिल रिज्जत अमा यसिफून वसलाम अलाल मुरसलीन वल्हंद लिल्लाह रब्द आलमीन